नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में class 12th के बायोलॉजी का आठवां चैप्टर मानव स्वास्थ्य और रोग ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज के इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और आंसर को देखेंगे। जी हाँ दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहें। सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट बताए जाएंगे जो आपके एग्जामिनेशन 2023 में पूछे जा सकते हैं। सभी क्वेश्चन को आप कॉपी पर नोट भी कर सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। नंबर वन दिया हुआ है, बुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टी अकादमी में फलेरिया रोग पैदा करता है, यह किस समूह का है? ये क्वेश्चन देखिए दोस्तों 2009 में पूछा हुआ है। ऑप्शन ए है प्रोटोजोआ, बी है जीवाणु, सी है विषाणु और डी है हेलिम्थनीज। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखिए, विडाल परीक्षण किसकी पुष्टि के लिए किया जाता है? यह भी क्वेश्चन 2009 में पूछा हुआ है। ऑप्शन ए है मलेरिया, बी है टाइफाइड, सी है एड्स और डी है कैंसर। विडाल परीक्षण जो है टाइफाइड के पुष्टि के लिए किया जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो है इसका दोस्तों बी हो जाएगा सही। तीसरा क्वेश्चन है, ट्रिपल एंटीजेन टीका का उपयोग नहीं होता है। ये भी क्वेश्चन देखिए 2010 में पूछा हुआ है। ट्रिपल एंटीजेन टीका का उपयोग नहीं होता है। ऑप्शन ए है डिप्थीरिया के लिए, बी है परयूसिस के लिए, सी है टाइफाइड के लिए और डी है टेटनस के लिए। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी टाइफाइड के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन यौन संचारित रोग है? निम्नलिखित में से कौन यौन संचारित रोग है? 2010 में भी ये भी क्वेश्चन पूछा है। ऑप्शन ए है टाइफाइड, बी है हैजा, सी है मलेरिया और डी है सिफिलिस। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी सिफिलिस। पांचवा है, एलिफेंटिस का कारक है। 2012 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, एलिफेंटेसिस का कारण है। ऑप्शन ए है एस्कैरिस, बी है टीनिया, सी है बुचेरेरिया और डी है एंट अमीबा। सही आंसर होगा सी बुचेरेरिया, यानी कि ऑप्शन जो है इसका सी हो जाएगा सही दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिडल जांच से किसका पता चलता है? ऑप्शन ए है एड्स, बी है मलेरिया, सी है तपेदिक और डी है टाइफाइड। सही आंसर होगा टाइफाइड, यानी कि ऑप्शन जो है डी हो जाएगा सही। सभी क्वेश्चन आपको देखिए दोस्तों इंपॉर्टेंट बताया जा रहा है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और सभी क्वेश्चन को आप याद करके एग्जाम में जाइएगा, इससे क्वेश्चन आपको पूछेगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन है? 2015 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन है? ऑप्शन ए है <clears throat> मिलेनोमा, बी है लिप लिम्फोमा, सी है सामा और डी है कार्सिनोमा। सही आंसर होगा ऑप्शन डी कार्सिनोमा। तो इसका जो है आंसर सात का दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन डी कार्सिनोमा। नेक्स्ट है, टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है। ये भी क्वेश्चन देखिए 2015 में पूछा हुआ है। टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है, ऑप्शन ए है थाइमस से, बी है पेट से, सी है अस्थिमज्जा से और डी है यकृत से। सही आंसर होगा ऑप्शन ए थाइमस से। अगला क्वेश्चन है, एच आई वी निम्न में से किस कोशिका पर आक्रमण करता है? देखिए 2010 और 2016 में पूछा हुआ ये क्वेश्चन है। एच आई वी निम्न में से किस कोशिका पर आक्रमण करता है? ऑप्शन ए है बीटा कोशिका, बी है टी कोशिका, सी है एपिथेलियल कोशिका और टी डी है टी हेल्पर कोशिका। सही आंसर होगा डी टी हेल्पर कोशिका। नेक्स्ट है, कैंसर किस कारण होता है? देखिए 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, कैंसर किस कारण होता है? ऑप्शन ए है जीवाणु द्वारा, बी है ऑन्कोजीन्स द्वारा, सी है ए और बी दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन जी ऑन्कोजीन्स द्वारा। तो सभी दोस्तों याद रखिएगा सभी क्वेश्चन जो है आपको इंपॉर्टेंट बताया जा रहा है, इसलिए क्वेश्चन को लास्ट तक देखिए और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। अगला क्वेश्चन है, एसिटाबुलेरिया निम्न में से क्या है? एसिटाबुलेरिया इनमें से क्या है? 2016 का कंपार्टमेंटल और 2017 के एनुअल में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है शैवाल, बी है प्रोटोजोआ, सी है जीवाणु और डी है विषाणु। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन ए शैवाल। मलेरिया रोग फैलता है, ये भी क्वेश्चन देखिए 2016 का कंपार्टमेंटल और 2017 का एनुअल में पूछा हुआ है। मलेरिया रोग फैलता है, ऑप्शन ए है नर क्यूलेस मच्छर से, बी है नर नर एनोफिलिस मच्छर से, सी है मादा एनोफिलिस मच्छर से और डी है मादा एडिस मच्छर से। सही आंसर होगा ऑप्शन सी मादा एनोफिलिस मच्छर से। अगला क्वेश्चन है, ऑन्कोजीन किसके लिए उत्तरदायी है? ये क्वेश्चन देखिए 2017 के एनुअल और 2017 के कंपार्टमेंटल में पूछा था। ऑन्कोजीन किसके लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन ए है कैंसर, बी है एड्स, सी है क्षय रोग और डी है पोलियो। सही आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कि कैंसर। निम्न में से कौन विषाणु जनित रोग है? ये भी 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। निम्न में से कौन विषाणु जनित रोग है? ऑप्शन ए है फ्लू, बी है पोलियो, सी है एड्स और डी है उपयुक्त सभी। सही आंसर होगा डी यानी कि उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, पंद्रह में पूछा हुआ है, फाइलेरिया रोग का वाहक है। फाइलेरिया रोग का वाहक है 2017 के कंपार्टमेंटल में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है नर क्यूलेस नर क्यूलेक्स मच्छर, बी है नर इन्फेलिस मच्छर और सी है मादा क्यूलेक्स मच्छर और डी है नर डी है मादा इनोफोलिस मच्छर। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी मादा क्यूलेक्स मच्छर। कुष्ठ रोग होता है, 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, कुष्ठ रोग होता है। ऑप्शन ए है जीवाणु द्वारा, बी है विषाणु द्वारा, सी है कवक द्वारा और डी है उपरोक्त सभी। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए जीवाणु के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन जीवाणु जनित रोग है? 2017 के एनुअल और कंपार्टमेंटल में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इनमें से कौन जीवाणु जनित रोग है? ऑप्शन ए है कुष्ठ रोग, बी है क्षय रोग, सी है हैजा और डी है उपरोक्त सभी। सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। एंट अमीबा इनमें से क्या है? 2017 के कंपार्टमेंट में पूछा हुआ क्वेश्चन है, एंट अमीबा इनमें क्या है? जीवाणु, शैवाल, प्रोटोजोआ, कवक। सही आंसर होगा ऑप्शन सी प्रोटोजोआ। इनमें से कौन स्वप्रतिरक्षा रोग का उदाहरण है? 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इनमें से कौन स्वप्रतिरक्षा रोग का उदाहरण है? ऑप्शन ए है दम्मा, बी है रूमेटॉइड अर्थराइटिस, सी है कैंसर और डी है इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन ए दम्मा। मनुष्य में हिम अंधता का मुख्य कारण इनमें से कौन है? 2018 में पूछा है, मनुष्य में हिम अंधता का मुख्य कारण इनमें से कौन है? ऑप्शन ए है यूवी बीटा किरण का अवशोषण, बी है इंफ्रा विकिरण का अवशोषण, सी है कॉस्मिक विकिरण का अवशोषण और डी है स्वच्छ मंडन का हिम अपरदन। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी कॉस्मिक विकिरण का अवशोषण।
अगला क्वेश्चन है देखिए कि इसमें तंबाकू के सेवन से शरीर में कौन सा उपापचयी परिवर्तन शीघ्र परिलक्षित होता है? दो हज़ार अठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तंबाकू के सेवन से शरीर में कौन सा उपापचयी परिवर्तन शीघ्र परिलक्षित होता है? ऑप्शन ए है अर्धवृक्क ग्रंथि के उद्दीपन से कैटकोलेमिन का रक्त में स्राव, ये सही है। बी देखिए व्यक्ति के रक्तचाप तथा हृदय स्पंदन की दर में एकाएक वृद्धि, ये भी सही है, यानी कि इसका जो है ऑप्शन दोस्तों नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्या है दिया हुआ, सी दोनों, तो यही देखिए ऑप्शन जो है सी हो जाएगा सही, इनमें से दोनों यानी ए और बी जो है वो दोनों सही हो जाएगा। निम्न में से चित्त पर मिथ्या प्रभाव डालकर चेतना बढ़ाने वाला है। ऑप्शन ए है एलएसडी, बी है हीरोइन, सी है कोकिन और डी है मॉर्फिन। सही आंसर होगा ऑप्शन ए एलएसडी। बायोफार्म का इस्तेमाल किस बीमारी में किया जाता है? ऑप्शन ए है कौलोस में, बी है मलेरिया में, सी है अनीबी पेचिस में और डी है एड्स में। सही आंसर होगा ऑप्शन सी अनीबी पेचिस में। ओपियम से प्राप्त मॉर्फिन है, ओपियम से प्राप्त मॉर्फिन है। ऑप्शन ए है लैक्टिस लैक्टेस, बी है पोम, सी है एल्कोलाइड और डी है टेनिन। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी एल्कोलाइड। विश्व एड्स दिवस होता है, विश्व एड्स दिवस जो है एक दिसंबर को होता है, यानी कि ऑप्शन जो है डी हो जाएगा सही। एड्स का कारक है एचआईवी वायरस, यानी कि ऑप्शन जो है सी हो जाएगा सही। इन्फ्लुएंजा इनमें से किसके द्वारा होता है? इन्फ्लुएंजा इसमें किसके द्वारा होता है? मिस्को वायरस, मिक्सो वायरस, यानी कि ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सही। सिंड्रोम का अर्थ है, ऑप्शन ए है रोगावस्था, बी है संक्रमणकारी की उग्रता, बी है मेलिग्नेंसी और सी है लक्षणों का समूह। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लक्षणों का समूह। अगला क्वेश्चन है किस समूह के एंटीबॉडीज से एलर्जिक से एलर्जिक प्रतिक्रिया होती है? ऑप्शन ए है आई जी इंटू जी, बी है आई जी ई, तो सही आंसर हो जाएगा बी आई जी ई। निम्नलिखित में से संवेदना संवेदन मंदक पदार्थ है, निम्नलिखित में से संवेदन मंदक पदार्थ है टोबैको या तंबाकू, दारू या अल्कोहल, हशीश या हीरोइन, भांग या ओपियम, कॉफी। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए टोबैको या तंबाकू। एंटीबॉडीज है, एंटीबॉडीज है लियोप्रोटीन, ऑप्शन बी है स्टेरॉइड्स, सी है ग्लाइकोप्रोटीन और डी है प्रोस्टाग्लैंडिन्स। तो सही आंसर हो जाएगा option C glycoprotein. Brown sugar है, ब्राउन शुगर है di acetyl morphine hydrochloride, B में है थियोफाइलिन, सी है लोराजिपम और डी है मेथिड्रिन। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मेथिड्रिन। तैंतीस में है किसी व्यक्ति में प्रतिरक्षण में अधिक कमी हो तो इसका परिमाण किस में देखेंगे? ऑप्शन ए है प्लाज्मा के फ्राइबिनोजन में, बी है हीमोसाइट्स में, सी है सीरम एल्ब्यूमिन्स में और डी है सीरम ग्लोब्यूलिन्स में। सही आंसर होगा ऑप्शन डी सीरम ग्लोब्यूलिन्स में। अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन वायरस जनित रोग है? ऑप्शन ए है मलेरिया, बी है पोलियो, सी है हैजा और डी है गुदा द्वार में मस्सा। सही आंसर होगा ऑप्शन बी पोलियो। निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ परजीवी द्वारा संचारित होता है? ऑप्शन इसका ए है अमीबिएसिस, बी है मलेरिया, सी है कालाजार, डी है उपयुक्त सभी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है एलएसडी तैयार किया जाता है। ऑप्शन ए है कैनाबिस, बी है क्लेविसेप्स, सी है फ्यूसेरियम और डी है नॉस्टक। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी क्लेविसेप्स। इनमें से किसके द्वारा डेंगू का विस्तारण होता है? ऑप्शन ए है सीसी मक्खी, बी है मच्छर, सी है प्रदूषित वायु, डी है इनमें से कोई नहीं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मच्छर। अगला क्वेश्चन पूछा हुआ है विषाणु जो कैंसर उत्पन्न करते हैं, विषाणु जो कैंसर उत्पन्न करते हैं आबुर्दीय विषाणु। सही आंसर होगा ऑप्शन ए आबुर्दीय विषाणु। नेक्स्ट है कैंसर के इलाज के निम्नलिखित में से कौन सा प्रचलित नहीं है? कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, सर्जरी और फिजियोथेरेपी। सही आंसर इसका हो जाएगा डी फिजियोथेरेपी। कील पाँव या हाथी पाँव रोग का रोगाणु, कील पाँव या हाथी पाँव रोग का रोगाणु रोगाणु है बुचेरी, यानी कि ऑप्शन जो है ये हो जाएगा सही। किसने खोजा कि मलेरिया मच्छर द्वारा संचारित होता है? किसने खोजा कि मलेरिया मच्छर द्वारा संचारित होता है? रोनाल्ड रॉस, यानी कि ऑप्शन जो है डी हो जाएगा सही। अगला क्वेश्चन है देखिए दोस्तों, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स में संक्रमण काल होता है छः दिन का, यानी कि ऑप्शन जो है बी हो जाएगा इसका सही। प्लाज्मोडियम की मानव को संक्रमित करने वाली अवस्था है, ऑप्शन ए देखिए हो जाएगा सोप्रोजॉइड सही। अगला क्वेश्चन है प्लाज्मोडियम से ओकाइनिट किससे बनता है? प्लाज्मोडियम से ओकाइनिट किससे बनता है? ऑप्शन ए है ट्रेफोजॉइड से, बी है युग्मनज से, सी है सोप स्पोरोजॉइड से और डी है मीरोजॉइड से। सही आंसर होगा ऑप्शन बी युग्मनज से। एस्कैरिस पाया जाता है, एस्कैरिस पाया जाता है देहा गुहा में, लिम लिम्फ नोड में, उत्तक में, आहार नाल में। सही आंसर होगा ऑप्शन डी आहार नाल में। तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के बायोलॉजी का आठवां चैप्टर मानव स्वास्थ्य और रोग से इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और आंसर देखा, जो आपके एग्जामिनेशन बिहार बोर्ड 2023 में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। धन्यवाद।